The polytechnic classes के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सुपर हेट्रोडाइन AM receiver के बारे में। तो आइए शुरुआत करते हैं। इससे पहले हम लोग पढ़े थे ट्रांसमीटर के बारे में। ट्रांसमीटर जो भी हो, ठीक। तो उसमें हम लोग पढ़े थे ट्रांसमीटर, ट्रांसमीटर क्या होता है, फिर पढ़े थे amtransmitter के बारे में, फिर fm transmitter के बारे में। अब हम लोग जानेंगे कि सुपर हेट्रोडाइन AM receiver क्या होता है। receiver ट्रांसमीटर का उल्टा, मतलब ट्रांसमीटर ट्रांसमिट करता है तो receiver रिसीव करता है। हिंदी में बोले तो ट्रांसमीटर कोई सिग्नल को भेजता है, ठीक, भेजने वाले को ट्रांसमीटर, और रिसीव जो प्राप्त करता है, मतलब जो रिसीव करता है उसको receiver. ओके, तो आइए देखते हैं सुपर हेट्रोडाइन AM receiver को। सबसे पहले इसके नाम के बारे में जान लेते हैं, मतलब सुपर हेट्रोडाइन AM receiver, ये नाम क्यों ऐसा, तो जानते हैं उससे पहले हेट्रोडाइन क्या होता है। हेट्रोडाइनिंग, हेट्रोडाइनिंग क्या होता है, देखिए यहाँ पे लिखा है hetrodyning is used to shift one frequency range into another. ठीक, मतलब हेट्रोडाइनिंग क्या होता है, ये यूज होता है एक फ्रीक्वेंसी रेंज से दूसरे फ्रीक्वेंसी रेंज में। ठीक है, मतलब एक फ्रीक्वेंसी को दूसरे फ्रीक्वेंसी में चेंज करने के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं। यहाँ पे दूसरे में क्या है, दूसरे लाइन मतलब दूसरा पॉइंट में क्या है कि it is also called as frequency conversion. मतलब हेट्रोडाइनिंग जो है उसको हम लोग फ्रीक्वेंसी कन्वर्जन भी कह सकते हैं, मतलब कह सकते हैं नहीं, कहते हैं। और देखिए इसका यूज कहाँ कहाँ होता है, इसका यूज होता है रेडियो रिसीवर्स में, मोडम्स में, सैटेलाइट कम्युनिकेशन में, सेटअप बॉक्सेस जो आपके घर में जो सेटअप बॉक्स लगते हैं उसमें, सेल फोन्स हमारे मोबाइल फ़ोन्स में, एंड मेनी मोर। देखिए receiver हम लोग उस जगह पे सुने हैं, जैसे जब हम लोग कॉर्डलेस माइक यूज़ करते हैं तो वहाँ पे receiver का ज़रूरत पड़ता है, यानी जो हम लोग माइक जो यूज़ करते हैं उसमें एक receiver होता है एम्पलीफायर के पास, वो माइक से सबसे पहले receiver के पास आता है सिग्नल, उसके बाद वो एम्पलीफायर को देता है। ये एज ए एग्जाम्पल है, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं कि इसका ब्लॉक डायग्राम, देखिए देखिए इसमें क्या क्या है और हम लोग इसमें क्या क्या जानना है। सबसे पहले receiver में एक एंटीना होता है और एंटीना के साथ में इतने सारे ब्लॉक्स होते हैं, ये ब्लॉक्स, ठीक, जो कि डीमॉड्यूलेशन करता है टोटल प्रोसेस। ओके, तो इसी ब्लॉक्स के बारे में हमें पढ़ना होता है। ये एंटीना है, एंटीना सिग्नल रिसीव करेगा, फिर इस ये कंपोनेंट्स को देगा, ये फिर इसको नॉर्मल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा, फिर वो नॉर्मल सिग्नल आपके कहाँ जाएगा, स्पीकर को जाएगा।
ओके, अब हम लोग देखते हैं कि ये काम कैसे करता है। ओके, सबसे पहले एंटीना, एंटीना के बाद R F amplifier, R F amplifier के बाद mixer and detector one. Okay, उसके बाद I F amplifier, उसके बाद डिमॉडुलेटर, उसके बाद ए पावर एम्पलीफायर। तो देखिए सबसे पहले एंटीना। एंटीना क्या होता है कि एंटीना सबसे पहले सिग्नल रिसीव किया, सिग्नल रिसीव करने के बाद ये दे दिया आर एफ एम्पलीफायर को। तो जो सिग्नल, जितने भी सिग्नल्स एंटीनास में टकराए वो सिग्नल, सारे सिग्नल्स आर एफ एम्पलीफायर को आ गए। ठीक, तो आर एफ एम्पलीफायर उसको एम्पलीफाई करके मिक्सर को दे दिया। मिक्सर में क्या होता है, मेन फंक्शन इसका मिक्सर में होता है। यहाँ पे अगर आप समझ गए तो आप पूरा ब्लॉक डायग्राम आसानी से समझ जाइएगा और ये कैसे फंक्शन करता है वो भी आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए मिक्सर के पास क्या होता है, ये चीज़, ये जो मिक्सर है ना, ये ठीक, मिक्सर का काम क्या होता है, मिक्सर क्या करता है कि मिक्सर में एक जो फ्रीक्वेंसी एफ आर, देखिए इधर से एक फ्रीक्वेंसी आ रहा है, ठीक, एक फ्रीक्वेंसी इधर से जाता है, ये होता है एफ ओ, कहने का मतलब ऑसिलेटर का फ्रीक्वेंसी, इधर से आ रहा है एफ आर, ठीक है। तो ये दोनों फ्रीक्वेंसी आकर के यहाँ पे मिक्स होता है। अब मिक्स की मिक्सिंग क्या होता है वो बताते हैं। मिक्स कहने का मतलब मिक्सिंग और hetrodying, ये दोनों सेम प्रोसेस है, इसीलिए इसका नाम सुपर हेट्रोडाइन AM receiver पड़ा। मतलब सुपर हेट्रोडाइन इसका नाम इसीलिए पड़ा क्योंकि यहाँ पे hetrodying होता है। अब आपको बताते हैं कि इसमें मतलब ये वाले पार्ट में क्या होता है आगे दूसरे ब्लॉक्स में। देखिए इसमें, देखिए इसमें क्या है, क्या होता है, ये जो पूरा जो चीज़ आप देख रहे हैं ना, ये मिक्सर के अंदर में होता है। ठीक, मिक्सर में क्या होता है, एक प्रोडक्ट मॉडुलेटर होता है और एक होता है band pass filter. Product modulator क्या करता है कि जो एफ आर जो फ्रीक्वेंसी आ रहा है, इधर से जो फ्रीक्वेंसी आ रहा है, एक फ्रीक्वेंसी एफ ओ जो कहाँ से आ रहा था, जो आ रहा था हमारा हम्म, ऑसिलेटर से। देखिए यहाँ पे देखिए, ये ऑसिलेटर से आ रहा था फ्रीक्वेंसी एफ ओ, ठीक, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक, यहाँ पे आ रहा है ऑसिलेटर से फ्रीक्वेंसी आ रहा है ये वाला, यहाँ पे देखिए ये। अब ये फ्रीक्वेंसी यहाँ पे देखिए दो फ्रीक्वेंसी आ रहे हैं ना, ये दोनों फ्रीक्वेंसी आकर के इसमें हेट्रोडाइन होते हैं और एक अलग फ्रीक्वेंसी जनरेट करते हैं। देखिए यहाँ पे आर एफ एम्पलीफायर से signal R F, R F amplifier से सिग्नल मिक्सर को आता है। ठीक, मिक्सर क्या करता है, मिक्स करता है या फिर hetrodying करता है, दोनों सेम चीज़ है, मिक्सिंग और hetrodying. इसीलिए इसका नाम हेट्रोडाइन मतलब सुपर हेट्रोडाइन रेडियो receiver पड़ा। तो देखिए क्या होता है कि इधर से एक एफ आर सिग्नल आया, मतलब यहाँ से एक एफ आर सिग्नल आ रहा है, यहाँ से एक एफ नॉट सिग्नल जा रहा है, ठीक, ये दोनों यहाँ पे मिक्सिंग हुआ। मिक्सिंग होने के बाद इसके अंदर एक बैंड पास फिल्टर लगा होता है मिक्सर के अंदर में ही। वो क्या करता है कि सिर्फ और सिर्फ इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी को ही आगे पास करता है। और एम में इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी 455 किलो हर्ट्ज होता है, ठीक है, 455 याद रहे, ये फ्रीक्वेंसी याद होना चाहिए, किलो हर्ट्ज का होता है। अब वो फ्रीक्वेंसी आता है I F amplifier को, इस वाले सेक्शन में। इस वाले सेक्शन में क्या होता है कि वो जो सिग्नल आया I F signal, उसको ये एम्पलीफाई करके डीमॉडुलेटर को दे देता है। तो डीमॉडुलेटर क्या करता है कि उस सिग्नल का डीमॉडुलेशन प्रोसेस करता है, ठीक, डीमॉडुलेटर उसका डीमॉडुलेशन कर देता है, ठीक। अब वो डीमॉडुलेशन के बाद जो सिग्नल हमारा आता है वो नॉर्मल सिग्नल हो जाता है, मतलब जिसको हम लोग सुन सकते हैं अगर वो स्पीकर को दिया जाए। तो उससे पहले, स्पीकर से पहले एक एएफ पावर एम्पलीफायर यानी ऑडियो फ्रीक्वेंसी पावर एम्पलीफायर का होता है, जो कि हमारा स्पीकर को ड्राइव भी करता है। तो पावर एम्पलीफायर का क्या काम होता है, जैसे देखिए डीमॉडुलेशन के बाद क्या करना होता है, हमें वोल्टेज एम्पलीफाई करना होता है। तो वोल्टेज एम्पलीफाई करने के लिए हम लोग वोल्टेज एम्पलीफायर यूज करेंगे। यहाँ पे क्या किए हैं कि पावर एम्पलीफायर यूज किए हैं, क्योंकि इसके आगे हम लोग स्पीकर लगाए हैं। तो क्या होता है, पावर एम्पलीफायर क्या करता है कि वोल्टेज के साथ साथ करंट को भी एम्पलीफाई कर देता है, जो कि हमें हमारे स्पीकर के लिए बेहतर होता है। और फिर वो सिग्नल स्पीकर को दे देता है। तो स्पीकर क्या करता है, उसको साउंड सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है, जिसको हम लोग सुन सकते हैं। तो देखिए क्या हुआ कि शुरू में हमारे पास जो सिग्नल आया था वो इस तरह का था, ठीक, और बाद में जो सिग्नल आया वो इस तरह का है। कैसा? इस तरह का सिग्नल है। शुरू में ऐसा था, यानी इनपुट, इनपुट ऐसा और आउटपुट ऐसा, ठीक है, आउटपुट ऐसा। तो ये हो गया डीमॉडुलेशन प्रोसेस receiver के द्वारा, ठीक। अब इसमें जान लेते हैं और इसके बारे में कुछ, जैसे देखिए एक तो ये हो गया, और इसके बारे में, इसके बारे में जान लीजिए, फिर से देख, एक बार, एक बार फिर से देख लेते हैं, ठीक। एक बार हम लोग इसको फिर से देख लेते हैं। एंटीना है, एंटीना पे सिग्नल्स आया, एंटीना पे सिग्नल आया, देखिए एंटीना पे सिग्नल आया, ठीक। एंटीना पे सिग्नल टकराने के बाद वो एफ आर मतलब रिसीव्ड सिग्नल, रिसीव्ड फ्रीक्वेंसी वो आया आर एफ एम्पलीफायर को। आर एफ एम्पलीफायर उसको एम्पलीफाई करके मिक्सर को दे दिया। मिक्सर मिक्सिंग करके या hetrodying करके एक फ्रीक्वेंसी जनरेट किया जो कि इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी है या फिर इंटरमीडिएट सिग्नल है, वो I F amplifier को आ गया। अब वो I F amplifier I F signal को एम्पलीफाई करके डीमॉडुलेटर को दे दिया। अब फिर वो डीमॉडुलेटर डीमॉडुलेशन प्रोसेस करके, मीन्स उसमें से कैरियर को हटा करके वो ए पावर एम्पलीफायर को दे दिया। अब ए पावर एम्पलीफायर क्या किया, उसके पावर को एम्पलीफाई करके, कहने का मतलब वोल्टेज और करंट दोनों को एम्पलीफाई करके आपको क्या किया, वो स्पीकर को दे दिया। तो ये हो गया टोटल प्रोसेस कंप्लीट। ओके, तो इसमें इतना ही, फिर बाकी आगे के वीडियो में देखेंगे। Thank you.
वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बताइए इसमें आपको कौन सा पॉइंट नहीं समझ में आया। जो पॉइंट नहीं समझ में आया हम आपको उसको फिर से समझाएंगे। अगर टेक्स्ट से हो सके तो हम आपके मैसेज पे रिप्लाई करके बताएंगे, नहीं तो हम आपको अगले वीडियो में ज़रूर इसके बारे में बताएंगे। Thank you, thanks for watching.